हेलो एवरीवन, मैं धीरज आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। तो आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं Square root. किसी भी नंबर का Square root हम किस तरीके से निकाल सकते हैं वो चीज़ हम आज की वीडियो में सीखने वाले हैं। हम यहाँ पर कवर करेंगे वो सारे नंबर्स का Square root निकालना जो कि हमारे परफेक्ट स्क्वायर नंबर होते हैं। वो नंबर जो हमारे परफेक्ट स्क्वायर नंबर होते हैं उन सभी का Square root निकालना इस वीडियो में हम कवर करेंगे। अब ये परफेक्ट स्क्वायर नंबर हमारे क्या नंबर होते हैं? ये हमारे वो सारे नंबर्स होते हैं जिनका अगर हम Square root निकालते हैं, जिन नंबर का Square root हम निकालें वो सारे नंबर्स का Square root हमारा विदाउट डेसिमल में आंसर हो। जैसे कि मान के चलो यदि आप 625 का Square root निकाल रहे हो तो हमारा आंसर इसमें कितना आएगा, 25 आएगा। यहाँ पर कोई डेसिमल नहीं आ रहा है, तो यहाँ पर जो हमारा 625 होगा वो क्या होगा, हमारा परफेक्ट स्क्वायर नंबर होगा। तो इसलिए हम जो भी नंबर्स हमारे ऐसे होते हैं जिनका Square root जो होता है विदाउट डेसिमल नंबर में होता है, तो हमारा वो जो नंबर होता है जिसका हम Square root ले रहे थे वो सारे नंबर्स हमारे क्या कहलाते हैं, परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स कहलाते हैं। तो ऐसे टाइप्स के जितने भी हमारे नंबर्स होते हैं उन सभी का Square root निकालना हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं टॉपिक को। तो square root of perfect square number, इसको हम हिंदी में कहते हैं पूर्ण वर्ग संख्याएं, पूर्ण वर्ग संख्याएं कहते हैं। तो इस चीज को हम एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं कि हम किस तरीके से पूर्ण वर्ग संख्याएं या फिर परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स का Square root किस तरीके से निकाल सकते हैं। मान के चलिए कि आपको 841 का Square root निकालना है, तो आप 841 का Square root किस तरीके से निकाल सकते हो। तो इसमें सबसे पहले आपको जो करना होता है वो यहाँ पर आपको क्या करना होता है, आप सबसे पहले राइट से राइट से इसमें एक जोड़ा बनाते हो, पेयर बनाते हो। तो आप राइट से पेयर बना लोगे, फिर उसके बाद दूसरा नंबर जो भी बच जाएगा आप उसको ऐसे ही रहने दोगे। तो हमारा ये पेयर हो गया 41 और इसको आप ऐसे ही रहने दोगे। अब आप इस पेयर में देखोगे यूनिट डिजिट हमारा क्या है, 1 है। तो आप देखोगे कि ये जो यूनिट डिजिट है हमारा वो हमारा किसके स्क्वायर में आता है, ये 1 हमारा 1 के स्क्वायर में आता है, और 1 हमारा किसके स्क्वायर में आता है, ये 9 के स्क्वायर में भी आता है, क्योंकि 1 का स्क्वायर कितना होता है, 1 होता है, और 9 का स्क्वायर कितना होता है, 81 होता है। अब आप देख सकते हो कि इसका यूनिट डिजिट क्या है, 1 है, और इसका भी यूनिट डिजिट क्या है, 1 है। तो इस तरीके से आप ये 1 और 9 लिख लोगे। आप इस चीज को इस तरीके से भी लिख सकते थे, जैसे मान के चलो आपको कोई एक नंबर पता चल गया, क्योंकि 1 हमारा 1 के स्क्वायर में आता है तो आपको 1 पता चल गया, तो दूसरा नंबर आप इस तरीके से भी निकाल सकते हो। आप 10 में से 1 सब्ट्रैक्ट कर दोगे, क्योंकि इन दोनों का जो सम होता है हमेशा 10 होता है। क्या होता है, 10 होता है। तो जब कभी भी आपको एक नंबर मिल जाए तो दूसरा नंबर आप 10 में से सब्ट्रैक्ट करके निकाल सकते हो। तो ये हमारे नंबर्स आ गए। अब आपको क्या करना होता है, ये नंबर्स आने के बाद आपको ये देखना है कि जो बचा हुआ हमारा नंबर था, ये जो नंबर है वो हमारा किस नंबर के स्क्वायर के बीच में आता है, किन नंबर्स के स्क्वायर के बीच में आता है। अब क्योंकि 8 जो है हमारा ये 2 और 3 के स्क्वायर के बीच में आता है। 2 का स्क्वायर कितना होता है, 4 होता है, और 3 का स्क्वायर कितना होता है, 9 होता है। अब 2 और 3 में सबसे छोटा नंबर क्या है, 2 है। तो सबसे पहले आप क्या लिख दोगे, 2 यहाँ पर लिख दोगे।
अब आपको क्या करना होता है, आपको ये कंपेयर करना होता है कि आठ जो है किसके ज़्यादा क्लोज में है, ये जो नंबर है हमारा किसके ज़्यादा क्लोज में है, किसके स्क्वायर के ज़्यादा क्लोज में है। अब आप देख सकते हो ये दो का स्क्वायर क्या था चार और तीन का स्क्वायर क्या था नौ, तो नौ के क्लोज में ज़्यादा है। जिस भी नंबर के क्लोज में होगा उसी के करस्पॉन्डिंग आप नंबर लिख दोगे। अब जैसे बड़े वाले नंबर के क्लोज में था तो यहाँ पर आप जो नंबर लोगे वो क्या लोगे, बड़ा वाला नंबर लेंगे। अब बड़ा वाला नंबर हमारा क्या था नाइन था, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा नाइन आ जाएगा। तो इस तरीके से हमारा आंसर क्या हो जाएगा ट्वेंटी नाइन इसका आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से हम किसी भी नंबर का Square root निकाल सकते हैं। अभी हम एक और एग्जाम्पल लेते हैं ताकि और अच्छे से ये समझ में आ सके कि हम किस तरीके से यहाँ पर Square root निकाल रहे हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, राइट से इसमें पेयर बनाएंगे और दूसरे वाले को जो भी बचा हुआ है उसको ऐसे ही रहने देंगे। अब आप देखोगे हमारे पास यहाँ पर क्या यूनिट डिजिट चार है। अब चार हमारा किसके स्क्वायर में आता है, चार हमारा किसके स्क्वायर में आता है, दो के स्क्वायर में आता है। और दूसरा नंबर हमारा क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा, क्योंकि दोनों का जो सम होता है वो क्या होता है, टेन होता है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर जो नंबर बच गया है ये देखना है कि ये नंबर हमारा किन नंबर के स्क्वायर के बीच में आता है, किन नंबर के स्क्वायर के बीच में आता है। यहाँ पर हमारे क्या पास क्या है, फोर्टीन है। फोर्टीन हमारा किन नंबर के स्क्वायर के बीच में आता है, तीन का स्क्वायर कितना होता है, नौ होता है। चार का स्क्वायर कितना होता है, सोलह होता है। तीन और चार में सबसे छोटा नंबर क्या है, तीन है। तो सबसे पहले आप छोटा नंबर यहाँ पर लिख दोगे। ये हमेशा आपको छोटा नंबर लेना होता है पहला वाला, तो छोटा नंबर आपने लिख दिया। अब दूसरा वाला जो नंबर है वो आप किस तरीके से लिखोगे, उसके लिए आपको कंपेयर करना होगा कि ये नंबर किस नंबर के स्क्वायर के क्लोज में था, ये नंबर किस नंबर के स्क्वायर के क्लोज में था। तीन का स्क्वायर कितना था, नौ था। चार का स्क्वायर कितना था, सोलह था। अब आप क्लियरली देख सकते हो चौदह हमारा सोलह के ज्यादा क्लोज में है, तो सोलह के क्लोज में, तो सोलह हमारा क्या था, बड़ा नंबर का स्क्वायर था, बड़े वाले नंबर का स्क्वायर था। तो यहाँ पर बड़ा वाला नंबर ले लेंगे, तो बड़ा वाला नंबर क्या एट है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, एट आ जाएगा। तो इस तरीके से इसका आंसर क्या हो जाएगा, थर्टी एट इसका आंसर हो जाएगा। अब मान के चलो आपको जो Square root निकालना है वो आपको थर्टी नाइन सिक्सटी नाइन का निकालना है, उनतालीस उनहत्तर का Square root आपको निकालना है। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, यहाँ से एक पेयर बना लोगे इस तरीके से और बचे हुए नंबर को ऐसे ही रहने देंगे। अब आप देख सकते हो यहाँ पर क्या हमारे पास नाइन है, नाइन हमारा किसके स्क्वायर में आता है, तीन के स्क्वायर में आता है। और दूसरा नंबर क्या हो जाएगा, सात हो जाएगा, क्योंकि दोनों का सम क्या होता है, हमेशा दस होता है। अब यहाँ पर हमारे पास क्या उनतालीस है, उनतालीस किसके स्क्वायर के बीच में आता है, छह का स्क्वायर क्या होता है, छत्तीस होता है। सात का स्क्वायर क्या होता है, उनचास होता है। छह और सात में छोटा नंबर क्या है, छह। तो यहाँ पर आप सबसे पहले क्या लिखोगे, छह लिखोगे। अब छह का स्क्वायर छत्तीस था, सात का स्क्वायर उनचास था, तो ये किसके क्लोज में है, छह के स्क्वायर के क्लोज में है, छत्तीस के क्लोज में है। तो यहाँ पर आप छोटा वाला नंबर लेंगे क्योंकि छोटे वाले नंबर की क्लोज में है। तो इन दोनों में जो छोटा है वो क्या है, तीन है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, तीन आ जाएगा। तो इस तरीके से हम Square root निकाल सकते हैं। अब मान के चलो आपको जो Square root निकालना है आपको तीस पच्चीस का निकालना है, तो आप राइट पे पेयर बनाओगे। अब आप देखोगे जो पांच है वो किसके स्क्वायर में आता है, पांच के स्क्वायर में आता है। अब दूसरा वाला नंबर इसमें क्या होगा, वो भी पांच ही होगा। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, क्योंकि दोनों ही पांच है तो यहाँ पर एक पांच हटा देते हैं, और यहाँ पर पाँच ही रहेगा क्योंकि दोनों ही हमारे पाँच थे। अब आपको इसमें एक चीज़ यहाँ पर ये फ़ायदा है कि जब कभी भी आपको पाँच मिलेगा तो आपको कंपेयर करने की दिक्कत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर दो नंबर है ही नहीं, एक ही नंबर है। तो एक ही नंबर है तो यहाँ पर जो लास्ट नंबर होगा हमारा वो हमारा पाँच होगा। अब ये हमारा तीस जो है किसके स्क्वायर के बीच में आता है? ये हमारा पाँच और छः के स्क्वायर के बीच में आता है। पाँच का स्क्वायर पच्चीस, छः का स्क्वायर छत्तीस। छोटा नंबर क्या है? पाँच है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? पाँच आ जाएगा। यानी जो आंसर होगा वो क्या होगा? पचपन होगा इसका। अब मान के चलो आपको जो Square root निकालना है वो आपको one thirty four fifty six का निकालना है। अब छः हमारा किसके स्क्वायर में आता है? छः के स्क्वायर में आता है, छः छः छत्तीस। और दूसरा नंबर क्या हो जाएगा? चार हो जाएगा, क्योंकि दोनों का सम क्या होता है? दस होता है। तो यहाँ पर हमने ये पेयर बना दिया, बचा हुआ नंबर क्या रह गया? एक सौ चौंतीस रह गया। अब एक सौ चौंतीस हमारा किसके स्क्वायर के बीच में आता है? ग्यारह का स्क्वायर कितना होता है? एक सौ इक्कीस होता है। बारह का स्क्वायर कितना होता है? एक सौ चौवालीस होता है। तो छोटा वाला नंबर हमारे पास कितना है? ग्यारह है। तो सबसे पहले आप ग्यारह लिख दोगे। अब आप देखोगे ये हमारा इससे कितना बीच, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस डिस्टेंस कितना है, इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है, सॉरी इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है। तो यहाँ से आप देखोगे थर्टीन का डिफरेंस है, और इन दोनों के बीच का डिफरेंस यदि आप देखोगे तो टेन का डिफरेंस है। तो किसके ज्यादा क्लोज हुआ? ये बड़े वाले नंबर के स्क्वायर के क्लोज में हुआ। तो यहाँ पर बड़ा वाला क्या छह है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? छह आ जाएगा। तो इस तरीके से इसका आंसर कितना हो जाएगा? एक सौ सोलह इसका आंसर हो जाएगा। अब मान के चलो आपको छह सौ पचपन छत्तीस का Square root निकालना है, तो सबसे पहले आप यहाँ पर जोड़ा बना लोगे। अब यहाँ पर क्या छह है, छह किसके स्क्वायर में आता है? छह के में और चार के में। छह और चार क्या होता है? दस होता है। तो इस तरीके से दोनों नंबर मिल जाएंगे। अब यहाँ पर हमारे पास क्या बच गया? 655 बच गया। अब 655 हमारा किसके स्क्वायर के बीच में आता है? 655 किसके स्क्वायर के बीच में आता है? अब 655 जो है हमारा, 25 का स्क्वायर कितना होता है? 625 होता है। और 26 का स्क्वायर कितना होता है? 676 होता है। तो छोटा वाला नंबर इसमें क्या था? 25 था, तो आपने यहाँ पर 25 लिख लिया। अब आप देखोगे यहाँ से हमारा जो इन दोनों के बीच का डिफरेंस है, इन दोनों के जो बीच का डिफरेंस है वो कितना 21 है। और इन दोनों के बीच का यदि आप डिफरेंस देखोगे तो हमारे पास कितना 30 है। तो यहाँ पर हमारा किसके ज़्यादा क्लोज में है? बड़े वाले नंबर की क्लोज में, बड़े वाले नंबर के स्क्वायर के क्लोज में, क्लोज में। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? बड़े वाले नंबर आ जाएगा। बड़ा वाला नंबर क्या? छः, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? छः आ जाएगा। यानी इसका आंसर कितना होगा? दो सौ छप्पन होगा। तो इस तरीके से हम यहाँ पर Square root निकाल सकते हैं। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट टाइप के एग्जाम्पल्स लिए, जहाँ पर हमने सीखा कि हम किस तरीके से किसी भी नंबर का Square root निकाल सकते हैं। तो ये वाला जो मेथड है हमारा परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स के लिए होता है। आपको ये चीज़ हमेशा याद रखनी है कि आप ये वाला मेथड केवल परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स के लिए ही अप्लाई करोगे। और इसके अलावा जो हमारे कुछ नंबर्स होते हैं जो परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, वो हम किस तरीके से उनका Square root निकाल सकते हैं, वो वाली चीज़ हम आगे वाली वीडियो में कवर करेंगे। अब इसके जो नेक्स्ट वाली वीडियो आएगी उसमें हम ये चीज़ कवर करेंगे कि किस तरीके से हम उन नंबर्स का Square root निकाल सकते हैं, किस, किस तरीके से हम उन नंबर्स का Square root निकाल सकते हैं जो हमारे परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं है। तो इस वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय एंड जय हिंद।